हेलो एवरीवन, तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने हमारी बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था, उसका हमने फर्स्ट पार्ट कंप्लीट किया है। आज हम इसका सेकंड पार्ट, फर्स्ट चैप्टर का ही सेकंड पार्ट करेंगे। तो फर्स्ट जो आज हमें पढ़ना है वो है diversity in the living world. तो डाइवर्सिटी क्या होती है, डाइवर्सिटी से आप लोग क्या समझते हैं? डाइवर्सिटी का मतलब होता है कि हमारी अर्थ पर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, उनकी स्पीशीज़ भी फिर पाई जाती हैं, ठीक है। तो डाइवर्सिटी का मतलब है जितने भी हमारे ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं अर्थ पर और उनकी जितनी भी स्पीशीज़ की जितनी भी उनके नंबर हैं, संख्या है, उसको ही हम कहते हैं डाइवर्सिटी। तो अभी तक 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज़ जो है वो नोन है, ठीक है। बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, कुछ जितने भी हमारे ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे कि कुछ समुद्र में है, इंसेक्ट हो गए जो उड़ते रहते हैं, एनिमल्स हो गए, ठीक है। तो बहुत सारे मतलब 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज़ जो नोन है। अब इनको एक एक करके पढ़ना इजी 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 थोड़ी ना है। तो इन्हीं को, इन्हीं सभी ऑर्गेनिजम्स में पाई जाने वाली सिमिलैरिटीज़ के अकॉर्डिंग हम इसको कैटेगराइज कर देते हैं, इसका हम क्लासिफिकेशन कर देते हैं, हम इसको एक कैटेगरी में रख देते हैं, ठीक है। तो जैसे हम मान लेते हैं कि एक कैटेगरी में हमने एक कैटेगरी में हमने उसकी सिमिलैरिटी के बेसिस पे हमने उसको एक कैटेगरी में रख दिया, ठीक है। यहाँ हम मान लेते हैं जैसे पचास हज़ार हैं ऑर्गेनिज्म, इसको हमने एक कैटेगरी में रख दिया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि एक कैटेगरी में रखने से क्या फ़ायदा हुआ कि अब हम एक के बारे में पढ़ लेंगे, सिर्फ एक के बारे में पढ़ लेंगे, तो हमें इन सब के बारे में हमें पता चल गया। जितने भी इसके अंदर है पचास हज़ार, एक लाख, जितने भी एक कैटेगरी में हमें सिर्फ एक के बारे में पढ़ना है कि उसमें क्या-क्या होता है, उसके क्या-क्या फीचर्स हैं, उसमें क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, तो हम सब के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। तो डाइवर्सिटी का यही मतलब है। तो जब हम एक ही कैटेगरी की स्टडी करते हैं तो हम पूरे एक लाख ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। We know we know the plants and animal in our own area by their local name. अब क्या है कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट है, एनिमल है, तो वो अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से जाने जाते हैं। मतलब प्याज है तो वो यहाँ किसी एमपी में किसी नाम से, यूपी में किसी और नाम से, और महाराष्ट्र में किसी और नाम से, केरल में किसी और नाम, मतलब एक ही कंट्री में, एक ही कंट्री में बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट नाम से जो हमारे ये हैं, कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो उसको हम अलग-अलग नाम से जानते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ कि इस एक ही कंट्री में हम इतने सारे नामों से जानते हैं, अब हम किसी दूसरी कंट्री में चले जाएंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि इसको हम, अगर हम किसी को बताएंगे कि हमें ये चाहिए, हमें आलू चाहिए, हमें प्याज चाहिए, तो वहाँ तो वो लोग जानते नहीं होंगे। इस वजह से हमें एक ज़रूरत पड़ी, हमें एक नीड पड़ी कि हम नामों को स्टैंडर्डाइज करें ताकि हर पूरे जितने भी पूरे वर्ल्ड में हम एक ही नाम से उस ऑर्गेनिजम्स को हम जान पाए। Particular organism is known by the same name all over the world. इस वजह से हमें नेमिंग की ज़रूरत पड़ी। हमने डाइवर्सिटी पढ़ी कि डाइवर्सिटी में इतने सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं तो हम उनको एक साथ नहीं पढ़ सकते, इस वजह से हमें उसको क्लासीफाई करने की ज़रूरत है। अब हम उसका क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे वो हमें देखना है आगे। तो ये है taxonomy. Taxonomy अगर हम इसे हिंदी में बोलें तो वर्गीकरण, ठीक है, हमें इसको वर्गों में बांटना है, ठीक है। Taxonomy का क्या मतलब है? टेक्सोज प्लस नोमोज, ये दो वर्ड से मिलकर बना है, ठीक है। टेक्सोस का मतलब होता है अरेंजमेंट और, और नोमोज का मतलब होता है, टेक्सोस का मतलब होता है अरेंजमेंट और नोमोज का मतलब होता है लॉ, ठीक है। तो हमारे जितनी भी taxonomy का अगर हम सिंपल सा मतलब देखें तो किसी भी स्पीशीज़ को अरेंज करने के लिए कुछ रूल, कुछ लॉ बनाए गए हैं, ठीक है। तो जो हमारा taxonomy है, हमारी वर्गीकरण विज्ञान है, वो कहती है कि कुछ रूल्स, कुछ लॉज बनाए गए हैं स्पीशीज़ को अरेंजमेंट करने के, ठीक है। तो पहला है आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर एंड क्लासिफिकेशन। तो पहले हमें नाम, पहले हमें किसी भी ऑर्गेनिजम्स को पहचानना है, किसी भी ऑर्गेनिज्म को हमें पहचानना है, किसी भी जीव को हमें जानना है, पहचानना है कि वो कैसा दिखता है, उसके क्या-क्या फीचर्स हैं, उसमें क्या-क्या है, उसमें मॉर्फोलॉजी क्या है, उसका साइज शेप क्या-क्या है, ठीक है। उसके बाद जब हम उसको पहचान लेंगे तब हम उसको कुछ नाम देंगे, ठीक है। उसके बाद हम उसको नॉमेनक्लेचर करेंगे, उसके बाद हम उसको क्लासीफाई करेंगे अलग-अलग ग्रुप में, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन तो आइडेंटिफाई करने के लिए हम उसको एक सिस्टमैटिक वे में आइडेंटिफाई करेंगे। Systematics, Greek word which is made from the systema, which means systematic arrangement. अब इसका क्या मतलब है? तो ये जो सिस्टमैटिक है ये ग्रीक वर्ड है, इसके अंदर ऑर्गेनिज्म के टाइप और उनके, अ, इसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, ये जो है ये सिस्टमैटिक पहले क्या है, ये ग्रीक वर्ड है जो कि बना है सिस्टमा से, ठीक है। सिस्टमा का मतलब होता है सिस्टमैटिक अरेंजमेंट, मतलब एक सिस्टमेटिक वे में एक अरेंजमेंट, ठीक है। तो आइडेंटिफिकेशन हम कैसे करेंगे? एक सिस्टमेटिक तरीके से करेंगे ना। हमें पहले उसकी मॉर्फोलॉजी देखनी होगी, उसका क्या साइज़ है, क्या शेप है, ठीक है। हमें पहले उसको देखना होगा। मतलब जैसे कि हम मान लें बिल्ली है तो वो कैसी हमें दिखती है, या कुत्ता है वो हमें कैसे दिखता है, उसके दो कान होते हैं, उसकी मॉर्फोलॉजी, उसका साइज़ क्या है, उसका शेप क्या है, ये सब हम देखेंगे ना, ठीक है। एक्सटर्नल एंड इंटरनल फीचर भी हम उसके देखेंगे, intern inter relationship among the living organisms, और हम उसके उसके बीच पाए जाने वाले रिलेशन को भी हम स्टडी करेंगे। इस वजह से इसके अकॉर्डिंग ही हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये कैसा ऑर्गेनिज्म है, इसमें क्या क्या है, ठीक है। जब हम आइडेंटिफाई कर लेंगे तो जब हमने क्लासिफ आइडेंटिफाई कर लिया हमारे ऑर्गेनिज्म को, और हमें उसे नॉमेनक्लेचर, हमें उसका नाम रखना है। नॉमेनक्लेचर का मतलब होता है नेमिंग। किसी भी पहले हमने आइडेंटिफाई करा कि ऑर्गेनिज्म की हमने पहचान कर ली, ठीक है। अब ताकि हर ऑर्गेनिज्म को एक ही नाम से जाना जाए, इसलिए हम उसको नॉमेनक्लेचर करेंगे। तो इसके ही अंदर आता है बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर। बायोनॉमियल का क्या मतलब? बायो, बाय, बाय से ही पता चल रहा है, दो नाम वाला एक सिस्टम है, ठीक है। तो ये किसने दिया था? ये कैरोलस लीनियस ने ये सिस्टम बनाया। बायोनॉमियल नोमेनक्लेचर किसने बनाया? कैरोलस लीनियस साइंटिस्ट ने बनाया। इन्होंने कुछ रूल दिए, ठीक है। इनके रूल के हिसाब से ये इन्होंने बोला कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हो उसको एक ही साइंटिफिक नेम होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो पूरे वर्ल्ड पर एक ही नाम से जाना जाए। और इसको पूरे जितने भी साइंटिस्ट थे उन्होंने इस चीज़ को माना भी। तो इन्होंने रूल दिए I C B N and I C Z N. I C B N का मतलब है international code for botanical nomenclature, I C Z N का मतलब है international code for zoological nomenclature. तो जितने भी हमारे प्लांट है उसको हमें इसके अंदर रखना है आई सी बी एन के अंदर, और जितने भी हमारे एनिमल है उसको हमें आई सी जेड एन के अंदर रखना है। ये एक इंटरनेशनल रूल है, ठीक है। तो बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर, बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर, तो जो हमारे प्लांट्स हैं उसको हमने साइंटिफिक नेम हमेशा जो हम रखेंगे वो हम इंटरनेशनल आई सी बी एन के अकॉर्डिंग रखेंगे, ठीक है। उसके अंदर जो भी हमारे रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग रखेंगे। और किसी भी जैसे प्लांट है उसका जो साइंटिफिक नेम है वो दो वर्ड से मिलकर बना होगा, ठीक है। तो यूनिवर्सल रूल क्या है? दो वर्ड से मिलकर बना होगा, कोई भी नाम है वो दो वर्ड से मिलकर बना होगा। जैसे मैंगो है, ठीक है, वो मैंजीफेरा इंडिका से मिलकर बना है, ठीक है। मैंजीफेरा इंडिका का क्या मतलब है?
जो फर्स्ट नेम है वो का जेनरिक नेम है और सेकंड जो है वो स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है, स्पेसिफिक एपिथेट है। तो फर्स्ट नेम उसका जेनेटिक नेम मतलब कि उसके जीनस को बताता है और सेकंड नेम उसके स्पीशीज़ को बताता है, ठीक है। और क्या-क्या रूल्स हैं कि जो फर्स्ट लेटर होगा वो कैपिटल होगा, जो जेन-, जेनरिक नेम का फर्स्ट लेटर है वो हमारा कैपिटल होगा, फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा, और जो स्पेसिफिक इस एपिथेट का फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल होगा, ठीक है। अब जैसे मैंगो का मैंने बताया मैंजीफेरा इंडिका है, तो अगर हम इसको टाइप करेंगे तो इसको हम फॉन्ट जो है इसको हम इटैलिक में लिखेंगे, ठीक है। टाइप करने में हम इसको इटैलिक में लिखेंगे, तिरछे अक्षरों में लिखेंगे। मैंजीफेरा इंडिका को अगर हम हाथ से हम कॉपी पे लिख रहे हैं, ठीक है, तब हम उसको मैंजीफेरा इंडिका को हम अंडरलाइन करेंगे। और जो मैंजीफेरा है वो हमारा जीनस है और इंडिका हमारी स्पीशीज़ है, ठीक है। यूनिवर्सल रूल फॉर नॉमेनक्लेचर, ये यूनिवर्सल रूल है हमारे नॉमेनक्लेचर की, ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। इसी अकॉर्डिंग ही पूरा नॉमेनक्लेचर किया गया है। तो अब हमारा आता है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का क्या मतलब है कि अब हम उससे ग्रुप में डिवाइड कर देंगे, क्योंकि एक एक को पढ़ना हमारे लिए इजी नहीं है, ठीक है। Process the grouping things into categorize based on the some easily observable character. Observable character का ये मतलब है कि जैसे, अ, बिल्ली है तो बिल्ली हमें पता है कि वो टाइगर जैसी दिखती है, ठीक है। और जैसे कि कुत्ता है तो हमें पता है कि वो टाइगर जैसा नहीं दिखता है, तो ये हमें ईजिली ऑब्जर्वेबल है ना, हमें अच्छे से दिख रहे हैं कि ये किसकी तरह दिख रहा है, तो ये कैरेक्टर है। तो एक प्रॉपर्टी है, एक फीचर होता है जिससे ऑर्गेनिज्म को उसके कैरेक्टर को हम, उसका कैरेक्टर हमें पता चलता है, ठीक है। तो हम इसको उसके अकॉर्डिंग ही, अ, हमने कैटेगरा-, कैटेगराइज कर दिया, हमने एक क्लासिफिकेशन दे दिया, ठीक है, टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या है, सेवन कैटेगरीज हैं, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ठीक है। अलग-अलग कैटेगरी होती हैं, फाइलम हो गया, जीनस हो गया, फैमिली हो गई, ऑर्डर हो गया, ये सात हैं टोटल। इन, इन पर्टिकुलर एक कैटेगरी को हम taxa कहते हैं और डिफरेंट लेवल पर ऑर्गेनिज्म को कैटेगरी, कैटेगराइज करने को कैटेगरी को हम taxa कहते हैं। और, अ, taxa में उन कैटेगरी को अलग-अलग living organism के बारे में जो हम बता रहे हैं उसको हम taxonomy कहते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तो टैक्सोनॉमिकल जो ये हमारी है, ये जो हमारा एक पूरा सिस्टम है, ठीक है, हमने कैटेगराइज कर दिया। तो जो इस तरफ के हैं ये, ये हमारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी है और ये जो हमारा ये एक taxa है, ठीक है।
और जो हमारी ये कैटेगरी है ये तो चेंज नहीं होती कभी भी, ये जो हमारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज हैं ये कभी चेंज नहीं होती, जबकि जो टैक्साज हैं जो इस साइड लिखे हुए हैं टैक्साज, ये according to species, according to organism ये चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो पहला kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. तो क्या होता है, ये जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे इसकी सिमिलैरिटीज़ जो है वो कम होती जाएंगी। स्पीशीज़ में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, जीनस में उससे कम, उससे कम, उससे कम, लास्ट में एक भी नहीं, ठीक है। तो इसका यही मतलब है।